बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel. आज मैं आपके लिए थोड़ी सी चेंज वीडियो लाई हूँ। मेरे पास कुछ पीसेस बचे हुए थे बहुत ही खूबसूरत फैब्रिक के। सूट के बाद ये पीसेस मेरे पास बचे थे तो मैंने सोचा कि मैं क्यों ना एक baby frock बनाना आपको सिखाऊं, क्योंकि अक्सर औक़ात हमारे घरों में ऐसे पीसेस पड़े हुए होते हैं और हम उनको काम में कैसे ला सकते हैं। तो ये आइडिया मैं आपके साथ आज शेयर करूँगी। तो ये देखिए पीसेस मैंने आपको शो करा दिए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मेरे पास ये एम्ब्रॉयडरी पीस है, डबल फोल्ड करके मैंने इसको ये देखिए इस तरह से रख लिया है। तो इसको अब हमने साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक इसको थोड़ी सी गोलाई दे देते हैं एक इंच, और इसको सीधा कर लेते हैं। डबल फोल्ड करके मैंने इसको रख लिया है। यहाँ पे हम पहले इसके तीरे की चौड़ाई नापेंगे और पाँच इंच पे मैंने निशान लगा दिया है और गले के लिए मैंने डेढ़ इंच पे निशान लगाया है चौड़ाई में, और आर्म होल के लिए मैंने निशान लगाया है साढ़े चार इंच पे। तो मैं निशान लगा लूँ लेती हूँ, निशानों को जॉइन करके इनकी कटिंग कर लेते हैं और इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। अब फ्रंट पैनल जो है वो बैक पैनल को मैं साइड पे कर लेती हूँ और फ्रंट पैनल को अगेन अपने सामने रखते हैं इस तरह से, और दरमियान में इसकी कटिंग कर लेंगे। और गला जो ऊपर से हमने डीप रखा है वो एक इंच और भी ज़्यादा कर लिया है, यानी डेढ़ इंच हमने इसको डीप रखा है। यहाँ पे इसको दरमियान में से मैंने कटिंग कर ली है, इसको साइड पे कर लेते हैं। अब ये पीस मेरे पास एक एक्स्ट्रा था और इसको मैं दरमियान में से इसकी कटिंग कर लेती हूँ। दरमियान में से कटिंग करने के बाद इन दोनों को मैं डबल फोल्ड करके प्रेस करके अच्छे से इनको साइड पे रख लेते हैं इस तरह से। और ये हमें फिर चाहिए होगा। और ये देखिए ये अगेन मेरे पास एक छोटा सा पीस है, तो इसको मैं डबल कर लूँगी और इससे स्लीव्स की कटिंग कर लूँगी। दोनों स्लीव्स हमारे पास आ जाएंगी। दरमियान में कट का निशान लगाती हूँ और नीचे से हम इसको अलग कर लेंगे दोनों हिस्सों को। अब यहाँ पे ये एक स्ट्रिप सी है मेरे पास और इसको भी नीचे चुनट लगाते हुए इसको फिर इसके साथ लगा लूँगी। अब ये देखिए फ्रंट पार्ट मैंने अगेन ले लिया है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी डिज़ाइनिंग करेंगे ताकि ये अच्छे लगे। आप चाहें तो लेसेस का यूज़ भी कर सकते हैं, बस जो चीज़ आपके पास अवेलेबल हो वो आप यूज़ करें। और मेरे पास ये पहले से मौजूद डोरी है चार चार इंच पे कटी हुई, और ये ट्रायंगल्स दो दो इंच के मैंने ली हैं और इसके ट्रायंगल मैंने बना लिए हैं, यानी दोनों साइड से मैंने स्क्वायर पीसेस लिए थे दो दो इंच के। ये देखिए तमाम मैंने मेरे पास मौजूद थे ये। तो अब यहाँ पे एक स्ट्रिप मैंने ली है तकरीबन डेढ़ इंच की, और इससे यहाँ पे मैं जॉइन कर लूँगी। और ये वाला जो है मैंने इसको बना लिया है, बल्कि ये देखिए यहाँ पे इस तरह से इसको भी यहाँ पे सिलाई कर लूँगी। यहाँ पे सिलाई का अमल मैंने स्टार्ट कर लिया है। तो ये देखिए इतना हमने तकरीबन दो दो से ढाई इंच ऊपर से खुला छोड़ा है, क्योंकि इसको फिर सर में जाने के लिए हमें थोड़ा सा गला फिर खोलना पड़ता और वो बुरा लगता है। फ़्रॉक के गले बड़े बहुत बुरे लगते हैं। अच्छा, यहाँ पे इस तरह से हम ऊपर शोल्डर से सिलाई करके दोनों पार्ट्स को हम आपस में जॉइन कर लेंगे। यहाँ पे मैंने जॉइन कर लिया है, अब सीधा कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए मैंने स्लीव्स को रेडी किया है, मैं आपको शो कराती हूँ इस तरह से। बहुत इजी तरीके से मैंने चुनट डाल के ये स्ट्रिप जो है इसको जॉइन कर लिया है। और चुनट बहुत छोटे छोटे बारीक बारीक से मैंने चुनट डाले हैं और ऊपर से भी हम बहुत बारीक बारीक से चुनट ऐड करेंगे। एक ही सिलाई करके मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए इस तरह से हम वन बाय वन करते हुए छोटे छोटे चुनट डालेंगे। आप चाहें तो बड़े चुनट भी डाल सकते हैं, लेकिन छोटे चुनट बहुत अच्छे लगते हैं। और ये फ़्रॉक जो है ये तकरीबन एक से डेढ़ साल की बच्ची की फ़्रॉक है। और आप यकीन करें कि ये बन के इतनी खूबसूरत फ़्रॉक तैयार हुई थी कि मुझे ख़ुद भी यकीन नहीं आ रहा था कि जो पीसेस हमने इतने बेकार समझ के साइड पे रखे होते हैं वो कितने काम में हम ला सकते हैं। तो इस तरह से ये देखिए, इस तरह से हम इसकी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। एक स्लीव को मैंने लगा लिए, जोड़ दिया है और इसी तरह से दूसरी साइड की स्लीव को भी हम इसी तरह से सेम तरीका यही है, इसी तरीके से हम इसको जॉइन कर लेंगे। और ये देखिए, ये इस तरह से सेम हमने जॉइन कर लिया है। अब इनको इस तरह से हम सीधा करेंगे दोनों हिस्सों को और नीचे से हमने यहाँ पे लगानी है फ्रिल। और फ्रिल के लिए भी हमने जो फैब्रिक पट्टियाँ दो काटी थी उनको डबल फोल्ड करके मैंने एक सिलाई लगा दी थी ताकि ये कपड़ा इधर उधर ना हो। इस तरह से ये देखिए, और इनको अब नीचे से हमने जॉइन करना है। यहाँ पे आपके पास अगर फैब्रिक ज़्यादा हो तो फिर आप ज़्यादा चुनट डाल सकते हैं। मेरे पास इतना ज़्यादा फैब्रिक नहीं था तो मैं बस छोटी छोटी चुनट्स ही डालूँगी और थोड़े फासले पर डालूँगी ताकि इक्वली तमाम चुनट्स हमारे डल जाएं इस तरह से। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर लीजिए क्योंकि बनने जा रहा है baby frock और बहुत ही खूबसूरत फ़्रॉक है ये और बहुत ही आसानी से हमने इसको स्टिच किया है। आप घर में इजीली इसको बना लेंगे। अब यहाँ पे टॉप स्टिच भी हम लगा लेते हैं ताकि जो चुनट हमने ऐड की हैं, डाली हैं, वो बिल्कुल एक्यूरेट अपनी जगह पे रहें और बैठ जाएं।
अब यहाँ पे दूसरे पार्ट को भी हम इसी तरह से जॉइन कर लेंगे। यहाँ पे भी हम फ्रिल डाल लेंगे। ये भी इस तरह से हमने जोड़ दिया है। अब इसको उल्टी साइड पे हम इसको दोनों साइड से सिलाइयाँ लगा लेंगे। बिल्कुल सेट करते हुए ऊपर से नीचे और दोनों साइड को हम जॉइन कर लेंगे। अब ये देखिए हमने सीधा कर लिया है फ़्रॉक। फ़्रॉक सीधे करके हमने इसके अब सिर्फ नेक हमारा रहता है, उसके लिए हम लेंगे और पट्टी। और ये पट्टी डेढ़ इंच की पट्टी हमने काटी है और इसको हम साइड से नीचे से लेते हुए इसको जॉइन करेंगे। यहाँ से सिलाई लगा लेंगे। तो ये सिलाई हमने लगा ली है। अब इसको मोड़ते हुए एक साइड से पकड़ के मोड़ेंगे और इसके ऊपर भी हम सिलाई लगा लेंगे और इसको कंप्लीट कर लेंगे। तो ये देखिए इसको अच्छे से प्रेस कर लिया और टिच बटन भी हमने ऐड लगा लिया है। तो इस तरह से ये बहुत ही खूबसूरत हमारा baby frock रेडी हो गया है। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे लाज़मी बताइएगा कि आज का आइडिया आपको कैसा लगा। उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो, आज का डिज़ाइन आपको बहुत अच्छा लगा होगा। फिर मिलेंगे बहुत ही खूबसूरत से डिज़ाइनिंग आइडियाज़ के साथ। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।